हेलो दोस्तों, welcome back once again on Awaken Brains. दोस्तों आप सबका एक बारी फिर से Awaken Brains पर मैं welcome करता हूं, स्वागत करता हूं आज की इस नई वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। दोस्तों यहां पे आज हम बात करने वाले हैं हायर एजुकेशन के अंदर जो ASSISTANT PROFESSOR की जॉब्स वैकेंसीज नोटिफाई की गई थी jkpsc के द्वारा, उनकी अब शॉर्ट लिस्टिंग हो रही थी अलग-अलग सब्जेक्ट्स में और वाइवा के लिए जो है प्रिपरेशन तैयारी भी शुरू हो चुकी थी कुछ सब्जेक्ट्स के लिए। तब तक ये अचानक से मिनट्स ऑफ द मीटिंग जो है ये सामने आ जाता है और जहां पे ये दिखाया गया है कि मिनट्स ऑफ द मीटिंग में नया क्राइटेरिया सेट करने की कोशिश की जा रही है और पुराने क्राइटेरिया को जो ASSISTANT PROFESSOR की जॉब के लिए रखा गया था उसको बदला जा रहा है। तो नए क्राइटेरिया में क्या बदलाव किया गया है, पुराना क्राइटेरिया क्या था, जिनकी वजह से आज स्कॉलर्स और बाकी सारे एस्पायरेंट्स जो भी इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड थे, जिन्होंने अप्लाई किया था, जो तैयारी कर रहे थे, वो सारे रोड्स पे आए, स्ट्राइक की, प्रोटेस्ट किया और रिप्रेजेंटेशंस दी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर, jkpsc के अंदर, और भी बहुत सारी बातें हम यहाँ पे इस वीडियो में आपके साथ करने वाले हैं। ओल्ड क्राइटेरिया को भी दिखाने वाला हूँ, नए क्राइटेरिया को भी दिखाने वाला हूँ जो मिनट्स ऑफ द मीटिंग में तय किया गया है। तो दोस्तों आप बने रहिएगा इस वीडियो के साथ शुरू से लेके लास्ट तक, कंप्लीट डिस्कशन इन डिटेल होगी। चैनल पर अगर आप नए हैं, पहली बार आए हैं, तो इसी तरह के वीडियोस को, इंटरेस्टिंग वीडियोस को, एनालिटिकल वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को जरूर सपोर्ट करें। सब्सक्राइब का बटन प्रेस करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर लेटेस्ट वीडियो हमारे एंड से आप तक पहुंचता रहे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी, इंफॉर्मेटिव लगी, इसे लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट में अपना भी फीडबैक देना ना भूलिएगा। तो चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे उर्दू डिपार्टमेंट के अंदर जब शॉर्ट लिस्टिंग और रिजेक्शन लिस्ट आई थी, हर एक सब्जेक्ट की जिसकी भी शॉर्ट लिस्टिंग हुई है उसमें उन्होंने क्राइटेरिया जो रखा गया था शॉर्ट लिस्टिंग के लिए वो भी मेंशन किया हुआ है। तो यहाँ पे आप सबसे पहले देखेंगे कि पुराना क्राइटेरिया जो शॉर्ट लिस्टिंग चल रही थी उसमें क्या था। तो मैंने पहले भी वीडियो जो है इसके पे इन डिटेल बनाया है, आप वो भी देख लीजिएगा। लेकिन यहाँ पे आज हम दोनों, अ, जो है क्राइटेरियाज को कंपेयर कर रहे हैं और ये आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि प्रोटेस्ट क्यों किया जा रहा है नए क्राइटेरिया के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रेजुएशन में प्रोराटा बेसिस पे 15 पॉइंट्स रखे गए थे, पोस्ट ग्रेजुएशन में प्रोराटा बेसिस पे 20 पॉइंट्स रखे गए थे। यानी कुल मिलाकर इन दोनों क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन प्लस मास्टर्स डिग्री पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए 35 पॉइंट्स रखे गए थे और जिन्होंने भी इंटीग्रेटेड कोर्स किया होगा ग्रेजुएशन प्लस पोस्ट ग्रेजुएशन जैसे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज के अंदर करवाया जाता है तो वो 30 पॉइंट्स ही 35 पॉइंट्स ही बनते हैं। उसके बाद सेट स्लेट के 4 मार्क्स रखे गए थे, नेट खाली के 6 पॉइंट्स रखे गए थे, नेट प्लस सेट स्लेट होना तो 6 पॉइंट्स रखे गए थे, नेट प्लस जेआरएफ अगर होगा तो 8 पॉइंट्स रखे गए थे। और इस तरह से इस नेट और सेट में सारी चीजें मिलाकर मैक्सिमम 8 मार्क्स ही आपको मिल सकेंगे। ये ओल्ड क्राइटेरिया के अंदर तय था और जिसकी बेसिस पे शॉर्टलिस्टिंग हो रही थी। फिर एमफिल के अंदर आप देखें तो 6 पॉइंट्स रखे गए थे एमफिल डिग्री के कंप्लीट, और उसके बाद पीएचडी डिग्री के 15 पॉइंट्स रखे गए थे। तो ये टोटल जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं मैक्सिमम 15 पॉइंट्स ही मिल सकते हैं। तो ये था ओल्ड क्राइटेरिया जिसके बिहाफ पे डिफरेंट सब्जेक्ट्स में जो है वो शॉर्टलिस्टिंग हो चुकी थी, हो रही थी और वाइवा की तैयारी एस्पायरेंट्स ASSISTANT PROFESSOR के लिए हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में कर रहे थे। तब तक होता क्या है कि अचानक से मिनट्स ऑफ द मीटिंग जो है वो सामने आ जाती हैं, जो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, ये है minutes of the meeting government of Jammu and Kashmir higher education department civil secretariat J and K का minutes of the meeting held on, आप यहाँ पे देख सकते हैं 1 सितंबर 2022 को under the chairmanship of chief secretary J and K to review rule 45 of Jammu and Kashmir public service commission business and procedure rules 2021 in the recruitment of assistant professors in higher education department. अब यहाँ पे ये doctor Arun Kumar Mehta ji IAS secretary chief secretary जो है जे एंड के के chaired a review meeting of the rule 45 of Jammu and Kashmir public service commission business and procedure rule 2 2021 in the recruitment of assistant professor higher education department on 1 September 2022 at civil secretariat Jammu में ये मीटिंग होती है। फॉलोइंग ऑफिसर्स जो है इसको अटेंड करते हैं। यहाँ पे आपने देखा कि मैक्सिमम वर्चुअल कॉन्फ्रेंस ही, वीडियो कॉन्फ्रेंस के ही जरिए इस मीटिंग को अटेंड करते हैं और principal secretary to government higher education department और secretary to government general administration department through VC, secretary to government department of law justice and parliamentary affair through VC, secretary J and K public service commission through VC और यहाँ पे principal secretary of higher education department briefly briefed the chair regarding the selection appointment of assistant professor by the recruiting agency in higher education department after threadbare discussion following the decision were taken following decisions were taken in the meeting. सबसे पहले selection of assistant professor Librarian PTI in higher education department में in the interest of full transparency and objectivity the selection criteria needs to be modified to place greater emphasis on emphasis on written examination and reduce discretion by limiting the marks for interview. Accordingly, the following criteria was proposed unanimously for the selection process of assistant professor librarian PTI in the higher education department. यहाँ पे आप देख सकते हैं तो ASSISTANT PROFESSOR ओवरऑल, लाइब्रेरियन और उसके बाद पीटीआई मतलब जो स्पोर्ट्स के हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट के जो टीचर्स लगते हैं उनके लिए। सबसे पहले यहाँ पे क्या किया गया, रिटन एग्जाम रखा गया 75 मार्क्स का। मैंने आपको ओल्ड क्राइटेरिया अभी दिखाया, अब यहाँ पे क्या कर दिया है, 75 मार्क्स का रिटन एग्जाम रखा गया है ASSISTANT PROFESSOR के लिए। और उसके बाद पेपर फर्स्ट जो है रेलेवेंट सब्जेक्ट, जैसे आपका ज्योग्राफी है, जोलॉजी है, हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है, उर्दू है, हिंदी है, मतलब सब्जेक्ट स्पेसिफिक आपको 60 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर पूछा जाएगा। और पेपर सेकंड जो है जनरल होगा, जनरल स्टडीज़ की तरह मल्टी डिसिप्लिनरी वहाँ पे फील्ड से क्वेश्चन आएंगे, जनरल स्टडीज़, इंडियन हिस्ट्री और culture, constitution of India, ability enhancement वगैरह वगैरह, इस पर आपको 15 मार्क्स का जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पेपर 1, पेपर 2 60 मार्क्स जो है प्लस 15 मार्क्स यहाँ पे जनरल डिसिप्लिन के पूछे जाएंगे, तो टोटल 75 मार्क्स बन जाते हैं। एकेडमिक क्वालिफिकेशन 10 मार्क्स रखे गए हैं। नए क्राइटेरिया को दिखा रहा हूँ, criteria as per UGC regulation यहाँ कहा जा रहा है, UG and PG on pro rata basis as per UGC ये कहा जा रहा है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, नेक्स्ट यहाँ पे आप देखें तो आपको यहाँ पे NET SET SLET as per UGC बताया जा रहा है, PhD as per UGC, experience as per UGC और इंटरव्यू 15 मार्क्स। तो ये है नया क्राइटेरिया। और उसके बाद फिजिकल टेस्ट जो नॉर्म्स हैं पीटीआई के लिए वो भी यहाँ पे आपको दिखा दूं तो पीटीआई में for norms for man 12 minutes run walk test up to 30 years 1800 metre, up to 40 years 1500 metre, up to 45 years 1200 metre. For womens norms for women 8 minute run walk test होगा, 30 साल तक 1000 metre, up to 40 800 metre, up to 45 600 metre जो है यहाँ पे रनिंग होगी। कंपोजिशन ऑफ द कमेटी में आप यहाँ पे देख सकते हैं for the conduct of interview and viva voce में कौन बैठेगा, चेयरमैन jkpsc एज अ वहाँ पे चेयरमैन बैठेंगे, or a member to be nominated by the जो जो भी नॉमिनेट किया जाएगा उस टाइम पे अगर चेयरमैन नहीं होंगे। External members to be nominated from outside J and K by higher education department में हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट रिक्वेस्ट करेगी और नॉमिनेट करेगी जो जे एंड के के बाहर से एक्सटर्नल मेंबर्स आएंगे।
Members of HED administrative secretary है यहाँ पे higher education department or a member to be nominated by him or her. उसके बाद टू सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स जो nominated by JKPSC from outside J and K से दो सब्जेक्ट एक्सपर्ट बुलाए जाएंगे। सब्जेक्ट फॉर एग्जांपल अगर पॉलिटिकल साइंस का सब्जेक्ट का इंटरव्यू है तो आउटसाइड जे जे एंड के से बुला सकते हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटी से, जे एन यू जैसी यूनिवर्सिटी है, बी एच यू है, डी यू है, जामिया है, हैदराबाद, कहीं से भी वो नॉमिनेट कर सकते हैं। इस तरह के मेंबर सब्जेक्ट एक्सपर्ट आएंगे। उसके बाद eligibility for selection of assistant professor and PTI और लाइब्रेरियन में यहाँ पे आप देख सकते हैं eligibility criteria for the selection of assistant professor PTI librarian should be as per SRO 124 of 2014 dated 21/4/2014 or as the member amended by the UGC from time to time. It is apt to mention here that the department referred 365 vacancies 173 plus 192 post of the uh, assistant professor librarian and 52 post for PTI to JKPSC for the recruitment of eligible candidates in terms of SRO 124 of 2014 dated यहाँ पे 21/4/2014 बताया जा रहा है and have been advertised by the JKPSC। तो टोटल यहाँ पे 365 पोस्टें थी। डिसीजन जो है वो ले लिया गया है। The secretary JKPSC was requested to place the above revised criteria and other changes as above as unanimously agreed in this meeting before the JKPSC and request the commission to carry out the यहाँ पे आगे carry out the uh, यहाँ पे necessary uh, changes और उसके बाद in rule 45 and other relevant rules so as to make the recruitment process fully objective and transparent. यहाँ पे आपको दिखाई दे नहीं रहा होगा क्योंकि ब्लर है ये page. The higher education department would make a request to the JKPSC and the JKPSC would after change in criteria for selection of assistant professor PTI librarian as discussed above withdraw the referred advertised post and re-advertise the same as per law as per new criteria adopted by JKPSC। तो ये सेटबैक था। The meeting was vote of the thanks जो है वो चेयर ने किया और यहाँ पे ये देख सकते हैं नीचे कौन है, इस पर साइन किया गया है doctor Ashwani Hansa JKS under secretary to government higher education department, 20 सितंबर 2022, मतलब 10 दिन पहले का, 12 दिन पहले का ये ऑर्डर है। इससे पूरा हड़कंप मच गया और परेशानी भी आ चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये क्राइटेरिया जो था जो काबिल कबूल नहीं है अब एस्पायरेंट्स को, क्योंकि वो ओल्ड क्राइटेरिया के बेसिस पे अपने फॉर्म लगा चुके हैं, तैयारी कर चुके हैं, नाम आ चुका है, वाइवा की तैयारी हो चुकी है और यहाँ पे ये सेटबैक लगता है कि नया क्राइटेरिया अब तय किया जाएगा। तो इसी की वजह से यहाँ पे प्रॉब्लम आई है। तो आपको मैंने इस वीडियो में नया क्राइटेरिया, पुराना क्राइटेरिया दोनों दिखाया। रीज़न फॉर प्रोटेस्ट क्या है, सिंपल है कि नया क्राइटेरिया को इस वक्त लागू ना किया जाए और इसमें भी चेंजेस की जाए ताकि विजनरी कोई डिसीजन हो जिससे प्रॉब्लम जो है ना आए और मैक्सिमम जो है असल में एस्पायरेंट्स को चांस मिले, इस तरह का क्राइटेरिया हो जहाँ पे कोई भी जो है किसी भी किस्म की किसी के साथ इनजस्टिस ना हो। तो यही मैं अपडेट आपको यहाँ पे दे रहा था। I hope कि आपको ये अपडेट अच्छा लगा होगा, काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा और यहाँ पे आपको काफ़ी अवेयरनेस भी मिली होगी इस वीडियो को देखकर कि क्यों प्रोटेस्ट किया जा रहा है एस्पायरेंट्स के द्वारा jkpsc में जिनने हायर एजुकेशन के लिए अप्लाई किया था। पुराना क्राइटेरिया, नया क्राइटेरिया, दोनों चीज़ों को मैं बता चुका हूँ। आप भी अपना ओपिनियन दें, क्या ये सही किया है, क्या पुराना क्राइटेरिया ही सही है, नया है, आप भी बोल सकते हैं। आपके पास भी कमेंट बॉक्स का ऑप्शन पड़ा है, आप अपना ओपिनियन ज़रूर दें। मैं यहाँ पे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, थैंक्स कहता हूँ आप सबको, आप सब सभी व्यूअर्स को। अगर आप ये वीडियो अभी तक देख रहे हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा, सपोर्ट कीजिएगा। आपकी सपोर्ट के बिना हम भी अधूरे हैं और हमें भी आपसे इंकरेजमेंट मिलती है जब आप सब्सक्राइब करते हैं हमारे चैनल को। हालांकि आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कोई पैसा नहीं लगेगा दोस्तों, बस एक बटन क्लिक करना है और आप हमारी सपोर्ट इसी तरह से कर सकते हो ताकि हम इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियोस इन फ्यूचर भी आपके लिए लेते आए, लाते रहे। तो thank you at the end once again for watching this video on Awaken Brains. आप रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। जाते जाते इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाएं, बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर लें, इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। All the best and God bless you all.